आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ हेलो दोस्तों हमारा प्रशन है निमने में इसे कौन सी तरंग विद्धू चुम्बक्ये तरंग नहीं है ठीक है हमारा विकल्प दिया गया है पहला विकल्प है X-Ray दूसरा विकल्प है Prakash Kirne तीसरा विकल्प है Usmiyah Vigran और चौथा विकल्प है Dhuani तरंग ठीक है तो सबसे पहले समझते हैं कि विद्धू चुम्बक्ये तरंग क्या होती है इसकी प्रकृति क्या होती है तो दोस्तों विद्धू चुम्बक्ये तरंग जो होती है इसमें विद्धू छेत्र विद्धू छेत्र और चुम्बक्ये छेत्र चुम्बक्ये छेत्र दोनो परस पर लंबवत होते हैं ठीक है और विद्धु चुम्बकिये तरंग को संचरित होने के लिए माध्यम की आवश्यक्ता नहीं होती है माध्यम की आवश्यक्ता नहीं होती है मतलब ये माध्यम में भी चल सकती है और निर्वात में भी चल सकती है और ये इसकी प्रकृती होती है इसकी प्रकृती क्या होती है अनुप्रस्त तरंग की प्रकृती की होती है इसका क्या मतलब है, अनुप्रास तरंग की प्रकृटी का, कि इसमें जो तरंग संचरंग की दिशा होती है उसके लंबवत इसके कणों का कमपन होता है, यह होती है, अनुप्रास तरंग की प्रकृटी तो अब हम चारों विकल्प में देखते हैं कि कौन सा विकल्प विद्धुचुम्ब के तरंग नहीं है तो X-ray ये क्या है हमारी विद्धुचुम्ब के तरंग है प्रकाश किर्णे ये भी हमारी विद्धुचुम्ब के तरंग है क्योंकि प्रकाश किर्णे क्या होती है निर के लिए माधिहम की आवशक्ता होती है ठीक है और ये अनुदैर्य प्रकिर्टी की होती है अनुदैर्य तरंग की प्रकिर्टी की होती है तो हमारा ध्वनी तरंग विद्व चुंबक्य तरंग नहीं होगा अर्थात ये हमारे विकल्प का ये विकल्प हमारा सही विकल्प है ध्वानी तरण विद्व चुम्ब के तरण नहीं है धन्यवाद